Hello friends, good morning to all of you. आज है एक December और एक December के सारे टॉप CURRENT AFFAIRS हम लोग देखने वाले हैं और महीने का December मंथ का ये फर्स्ट डे है। So we have to start very well and एक स्पेशल एनर्जी के साथ शुरुआत करते हैं और इस बात का पूरा ध्यान रखेंगे कि अब हमारे एग्ज़ाम में चार से पाँच महीने बचे हैं। चूँकि जो बी एच यू का रेगुलर सीट देखेंगे हम एग्जामिनेशन का, वो जून में होता है और चूँकि अब कोविड नाइन्टीन के बीच एडेप्टेशन हो गई है हमारी, हमें कैसे काम करना है, तो एग्ज़ाम का जो टाइम होगा वो वही रहेगा, जून जुलाई मैक्सिमम। तो आप इस हिसाब से तैयारी करें कि CURRENT AFFAIRS सबसे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं रिसेंट के एग्जाम में। bhu ba arts में लगभग अट्ठारह क्वेश्चन पूछ दिए गए थे। तो हमारे ये कहने का मतलब है कि अब टारगेट सेट करें, एक नई एनर्जी के साथ शुरुआत करें, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, जरूर ज्वाइन करें। पहला क्वेश्चन जो देखा है हमने, किस राज्य सरकार ने अभयम ऐप लॉन्च किया है? अब ये अभयम ऐप है क्या? ये अभयम ऐप है महिलाओं की सुरक्षा के लिए, महिलाओं की विमेंस सेफ्टी के लिए अभयम ऐप लॉन्च किया गया। पहले तो आपको ये ध्यान रखना है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि अभयम ऐप लॉन्च किसके लिए किया गया है। दूसरा है ये कहाँ किया गया है, तो ये किया गया है आंध्र प्रदेश में। कहाँ किया गया है? आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश की राजधानी कहाँ है? आपको रिसेंट में मैंने बताया था, आंध्र प्रदेश की तीन राजधानियां होंगी, ठीक है। आंध्र प्रदेश की तीन राजधानियां कुरनूल, विशाखापत्तनम और अमरावती, तीन राजधानियां बनाने का आंध्र प्रदेश ने फैसला किया। साथ ही साथ यहाँ की जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है, जो विधान परिषद है, उसको भी विघटन करने का निर्णय लिया गया है आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा। दो चीज़ें आपको खास करके ध्यान रखनी चाहिए। आंध्र प्रदेश का मैं मैप भी दिखाऊंगा और राज्यों के साथ साउथ इंडिया लगभग पूरा मैं अच्छे से रिवीजन कराऊंगा, ठीक है। इसके पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और दूसरों के साथ शेयर भी करते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है न्यू डीजी मतलब director general of border road organisation, B R O के नए महानिदेशक कौन हैं? तो ये हैं राजीव चौधरी। राजीव चौधरी जो हैं ये बी आर ओ के नए महानिदेशक हैं, डायरेक्टर जनरल हैं, ठीक है। बी आर ओ के बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई थी, किस उद्देश्य से हुई थी, ये समझ लीजिए, ये पूछा जाता है। देखिए सीमावर्ती जो भी बॉर्डर इलाके हैं जहां दूसरे देश की बाउंड्री के साथ लगे हुए हैं भारत की बाउंड्री, उस पे कंस्ट्रक्शन करने के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए बी आर ओ मतलब बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई है।
स्थापना हुई थी 1960 में, ठीक है। और ये होम मिनिस्ट्री और डिफेंस मिनिस्ट्री दोनों को रिपोर्ट करती है, कोलैबोरेशन के साथ ये काम करती है। पहली चीज़, इसके जो नए डायरेक्टर जनरल बने हैं वो बने हैं राजीव चौधरी, ये आपको याद रखना है। जावेद अशरफ फ्रांस के नए भारत के राजदूत बने थे। राजीव कुमार नीति आयोग के से रिलेटेड हैं। अब आपको कमेंट करके बताना है नीति आयोग से ये किस पोस्ट पे हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा बार पूछा गया था एग्जाम में, तो ये आपको ऑटोमेटिकली पता होना चाहिए, ठीक है। तो नीति आयोग वाला क्वेश्चन जरूर ध्यान रखिए। नीति आयोग की स्थापना हुई थी 1 जनवरी, ठीक है, 2015 को। आगे बढ़ते हैं, रासायनिक युद्धों की पीड़ितों की याद में समर्पित दिवस, a day for remembrance in victim of chemical weapon in war. मतलब कोई युद्ध होता है और उसमें केमिकल वेपन का यूज होता है, तो उसके खिलाफ यूज ना हो और उसके लिए जो विक्टिम है उनके लिए जो दिन डेडिकेटेड है वो डे कौन सा है, तो वो डे है, बताइए कौन सा डे है, तो वो डे है थर्टीएथ ऑफ नवंबर, मतलब 30 नवंबर। 30 नवंबर को ये मनाया जाता है। अब चूंकि नवंबर मंथ खत्म हो गया है तो सारे नवंबर के मैं डे को एक जगह लेके आऊँगा और अक्टूबर महीने का पूरा दिवस भी मैं एक जगह लेके आऊँगा, ये भी मैं बात बता रहा हूँ, क्योंकि अक्टूबर मंथ का नहीं बना पाया था, मिस हो गया था। तो दोनों चीज़ों को आपको रिवीजन करना है, क्योंकि किसी भी एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन पूछ ही दिया जाता है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जो भी मंथ होंगे आपके सामने उससे। आइए सबसे पहले मंथ नवंबर का रिवीजन करेंगे हम लोग। सबसे पहले नेशनल एजुकेशन डे, ये कब मनाते हैं? राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, ये मनाते हैं 11 नवंबर को, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। चिल्ड्रन डे कब मनाते हैं? 14 नवंबर को। और इसी चिल्ड्रन डे के दिन मैंने बताया था डायबिटीज़ डे भी मनाते हैं 14 नवंबर को। नेक्स्ट है इंटरनेशनल डे फॉर टॉलरेंस, अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता, ये मनाते हैं 16 नवंबर को। और नेशनल प्रेस डे, प्रेस मतलब, प्रेस मतलब ये प्रेस जो प्रेस फ्रीडम की स्वतंत्रता की बात की जाती है, ठीक है, इसका मनाते हैं सोलह सॉरी दोस्तों सोलह नवंबर को। अगला है 17 नवंबर को वर्ल्ड स्टूडेंट डे भी मनाते हैं, वर्ल्ड स्टूडेंट डे। और प्रेस और जर्नलिज्म दोनों में अंतर समझिए, प्रेस डे मनाते हैं 16 नवंबर को, लेकिन जर्नलिज्म डे मनाते हैं 17 नवंबर को। तो स्टूडेंट और जर्नलिज्म डे दोनों मनाते हैं 17 नवंबर को। World adult day, adult day मनाते हैं 18 नवंबर को।
नेक्स्ट है वर्ल्ड सिटीजन डे, ये मनाते हैं 19 नवंबर को। उसके आगे है universal children's day, universal children day, ये यूनिवर्सल है, यही ध्यान रखना आपको। नेशनल चिल्ड्रन डे तो हम जो मनाते हैं वो birth anniversary of Jawaharlal Nehru, Jawaharlal Nehru का जो जन्म दिवस होता है उसको मनाते हैं। लेकिन यूनिवर्सल चिल्ड्रन डे ये मनाते हैं 20 नवंबर को। प्लीज़ अगर आप नोट नहीं कर पा रहे हैं तो एक पेन और पेपर ले के बैठिए, जैसा कि आप पहले करते थे। चीज़ों को याद करना हो तो सबसे बेहतर तरीका है उसको एक दूसरे से कनेक्ट करिए, जो भी चीज़ें हैं साथ साथ रिवाइज़ करिए। रिवीजन करने से वो चीज़ें लॉन्ग टर्म तक याद रहेंगी, कनेक्ट करने से वो ईजी हो जाता है याद करने में। तो आपको यूनिवर्सल, अब जैसे मान लो आपने 14 नवंबर को वर्ल्ड, सॉरी चिल्ड्रन डे याद किया और इसी के साथ डायबिटीज़ भी आपने कनेक्ट कर लिया, लेकिन अब चिल्ड्रन की बात हुई है 14 नवंबर को, तो आपने क्या किया, इससे रिलेट करके यूनिवर्सल चिल्ड्रन डे भी आपने याद कर लिया जो कि है 20 नवंबर को। वर्ल्ड टेलीविज़न डे, टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? तो जे एल वेयर्ड ने, और इसकी डी जो है वो है 21 नवंबर को टेलीविज़न डे मनाते हैं, 21 नवंबर को। अगला है international day for the elimination of violence against women, ये मनाते हैं 25 नवंबर को। कब मनाते हैं? 25 नवंबर को। अगला है वर्ल्ड एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन डे, ये कब मनाते हैं? ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर, 26 नवंबर को मनाते हैं world environment protection day, world environment protection day. उसके आगे है नेशनल लॉ डे, 26 नवंबर को नेशनल लॉ डे, विधि दिवस। नेक्स्ट जो लास्ट का है 29 नवंबर को international day of solidarity with Palestinian people, मतलब फ़िलिस्तीन के लोगों के साथ जो सहिष्णुता या सौहार्दता का दिवस है वो है 29 नवंबर। और 30 नवंबर को आपने देख ही लिया। मेरे कहने का ये मतलब है रिवीजन आपका पूरा हो गया। अब जो नेक्स्ट आपको कमेंट करना होगा वो आप सब इसको लाइन बाय लाइन जैसे मैंने बताया है वैसे ही करेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। फाइजर वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन है? फाइजर वैक्सीन, ध्यान से सुनिए, इसका जो स्पेलिंग है वो पी फाइजर है, पी साइलेंट है, ठीक है। और ये वैक्सीन किसके खिलाफ है? तो ये वैक्सीन है कोरोना वायरस के खिलाफ ही कारगर है। तो इसको परमिट किया है यूके ने, यूनाइटेड किंगडम ने। हाँ, तो यूके की बात हो रही थी और यूके मतलब यूनाइटेड किंगडम। आप सब ब्रिटेन, यूनाइटेड किंगडम और इंग्लैंड, इन सब नाम से वाकिफ़ होंगे। सबसे पहले मैं मैप दिखाता हूँ यूनाइटेड किंगडम, ये है यूनाइटेड किंगडम। आप जो भी यहाँ मैप में देख रहे हैं ये सब क्वेश्चन में आए हुए हैं पहले भी। इंग्लिश चैनल का नाम आपने सुना होगा, ये यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस के बीच में है। किसके किसके बीच में है?
फ्रांस और यूके के बीच में है। यूके की राजधानी कहाँ है? यूके या इंग्लैंड की राजधानी है लंदन, और यहाँ की करेंसी क्या है? पाउंड स्टर्लिंग। पाउंड स्टर्लिंग ये यहाँ की करेंसी है। इसी के बगल में है फ्रांस। फ्रांस की राजधानी है पेरिस और यहाँ की करेंसी क्या है? यूरो। देखिए यूरोप में मैक्सिमम जगह करेंसी जो है वो यही है, यूरो, ठीक है। और अभी रिसेंट में यूरोपीय यूनियन से अलग हुआ है वो देश कौन सा है? यही यूके है, यूनाइटेड किंगडम और इंग्लैंड। ये सब रीजन नॉर्दर्न आयरलैंड को छोड़ के सब लोग इंग्लैंड और वेल्स, मेनली इंग्लैंड और वेल्स, ये दोनों निकल चुके हैं यूरोपीय यूनियन से। यूरोपीय यूनियन एक ऑर्गेनाइजेशन है इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट का, ठीक है, यूरोपीय यूनियन ई यू, और इसी की करेंसी जो है वो फॉलो की जाती है। इसका नाम क्या है? यूरो। उस करेंसी का नाम भी है यूरो। जैसे डॉलर होता है वैसे इसकी करेंसी होती है। और भी कुछ कुछ देश देख रहे हैं, जैसे फिनलैंड। फिनलैंड की राजधानी है हेलसिंकी। स्वीडन, स्वीडन की राजधानी है स्टॉकहोम, और नॉर्वे की राजधानी है ओस्लो। ये तीनों स्कैंडिनेवियन कंट्री हैं। क्या है? स्कैंडिनेवियन कंट्री। इसी तरीके से अब मैप आपको ध्यान से पढ़ना सीखना होगा, क्योंकि अभी रिसेंट में बिहार एसआई का मैं एग्ज़ाम देकर आया हूँ और उसमें डायरेक्ट दो क्वेश्चन मैप से थे। ये देख लो आप, लिटुआनिया, लाटविया और इस्टोनिया, ये तीनों बाल्टिक स्टेट हैं। रशिया से ये तीनों अलग हुए थे। क्या है? बाल्टिक स्टेट है, क्योंकि यहाँ बगल में बाल्टिक सी है। दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट फैक्ट्स को भी समझते हैं। Merriam Webster word of the year 2020। Merriam Webster एक डिक्शनरी है, आप लोग ऐप भी बहुत लोग यूज़ करते होंगे। मरियम वेबस्टर मैं खुद यूज़ करता हूँ और एक बहुत बेहतरीन ऐप है। इसका 2020 वर्ड ऑफ द ईयर, 2020 का वर्ड ऑफ द ईयर क्या है? तो इसका है पैंडेमिक, ठीक है। इसका वर्ड ऑफ द ईयर क्या है? पैंडेमिक। और जो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी होती है, जो बहुत लोग जानते होंगे ऑक्सफोर्ड, उसका वर्ड ऑफ द ईयर है क्वारंटीन। ये दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। Merriam Webster word of the year 2020 pandemic है और ऑक्सफोर्ड का है क्वारंटीन। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। फीफा रैंकिंग में टॉप पर कौन सा देश है? FIFA ranking F I F A, ये फुटबॉल का इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, फेडरेशन डे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, इसका होता है federation day international football organisation association, sorry, इसलिए इसका हो जाता है फीफा। इसके में टॉप है जो कंट्री वन नंबर पे है वो है बेल्जियम। बेल्जियम की राजधानी है ब्रुसेल्स। यूरोप में अभी हमने देखा था ब्रुसेल्स। मैं आपको फिर से दिखाता हूँ यूरोप का मैप।
ये है बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स, यहाँ बेल्जियम दिख रहा है। यहीं पे North Atlantic Treaty Organization N A T O, NATO का हेडक्वार्टर है। कहाँ है? नाटो का हेडक्वार्टर है, ठीक है। और, और भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स में। मैंने कई बार रिवीजन कराया है इस CURRENT AFFAIRS में ही, तो अगर आपको याद हो तो ब्रुसेल्स में और क्या-क्या है आप ज़रूर बताइएगा, बहुत ही ज़्यादा रिवीजन के लिए इम्पोर्टेंट है। तो ये रहा बेल्जियम, इसके बगल में है नीदरलैंड। नीदरलैंड आपको दिख रहा होगा, नीदरलैंड की राजधानी है एम्स्टर्डम, और इसी नीदरलैंड में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का हेडक्वार्टर है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का आई सी जे, ठीक है। ये कहाँ है? नीदरलैंड की राजधानी में। अगला क्वेश्चन है, मिशन ओलंपिक इकाई ने किस खिलाड़ी को अमेरिका में एक महीने प्रशिक्षण शिविर में रहने की मंजूरी दी है? तो ये सिलेक्शन हुआ है बजरंग पुनिया का, ठीक है, बजरंग पुनिया का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। खाड़ी देशों में कोयला आधारित पहला पावर प्लांट किस देश ने शुरू किया है? खाली खाड़ी देश होते कौन से हैं, इसको मैं मैप में दिखाऊंगा, बट आपको पहले इसका आंसर बता दूं। यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, इसने सबसे पहले कोल बेस्ड पावर प्लांट बनाने का फैसला किया है। यूएई टेक्नोलॉजी के मामले में बहुत ही ज़्यादा आगे है, क्योंकि दुनिया का सबसे पहला वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूनिवर्सिटी, वो यूनिवर्सिटी का नाम क्या है? एआई यूनिवर्सिटी, ये बनाया जा रहा है यूएई की, यूएई में ही, ठीक है। यहाँ के जो हेड ऑफ द स्टेट है उनके नाम के लास्ट में अल नहयान लगता है, खा खालिद बिन जायद अल नहयान, ऐसा कुछ करके नाम है। चूँकि नाम बहुत बड़ा है इसलिए आपको अल नहयान याद रखना है, यूएई। अब मैं इसको मैप दिखाऊंगा, खाड़ी के देश क्यों कहते हैं खाड़ी गल्फ, इसे क्यों नाम पड़ा, ये आपको मैं अभी बताऊंगा। अब आप देख सकते हैं ये है पर्शियन गल्फ, यहाँ दिख रहा होगा, और इसके आसपास के जो भी देश हैं उनको खाड़ी के देश कहते हैं। ये रहा यूएई, यूएई की राजधानी है अबू धाबी, और दुबई यहाँ का एक शहर है। तो आप लोग सुनते होंगे दुबई, वो राजधानी नहीं है, वो उसकी शहर है, एक सिटी है। उसी तरीके से ये सऊदी अरेबिया हुआ, कुवैत हुआ, कुवैत की राजधानी है कुवैत सिटी, और कुवैती दिनार यहाँ की करेंसी है कुवैत का। दिनार जो है पूरे वर्ल्ड में सबसे टॉप पे रहता है करेंसी एक्सचेंज के मामले में, मतलब एक दिनार लगभग दो सौ ढाई सौ रुपये के बराबर होता है, ठीक है। ईरान भी गल्फ कंट्री के आसपास है, और सऊदी अरेबिया, ईरान की राजधानी तो तेहरान ही है, लेकिन यहाँ की करेंसी अभी रिसेंट में चेंज हुई है और उस करेंसी का नाम है तोमान। चलिए यूएई हो गया, ओमान भी है गल्फ कंट्रीज में, और सऊदी अरेबिया की राजधानी है रियाद, और करेंसी है रियल, रियल ये याद रखना है, लॉ है लॉ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इराक को देखिए, इराक की राजधानी है कहाँ है? इराक की राजधानी बगदाद, और दिनार यहाँ की करेंसी है। तो ये रहा जोन जो है, ये इसे कहते हैं गल्फ, ये है गल्फ या खाड़ी के देश, खाड़ी कहते हैं, ठीक है। इस पूरे जोन को अमेरिकन मिडिल ईस्ट कहते हैं। और इसमें एक स्ट्रेट है जो कि क्वेश्चन में पूछा जाता है, फारस की खाड़ी और अरबियन सी को जोड़ता है। यह है स्ट्रेट ऑफ होर्मुज, ठीक है, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज, ठीक है, ये है जो कि गल्फ को अरबियन सी से जोड़ता है। सबसे तेज़ 22,000 रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो सबसे तेज़ 22,000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं विराट कोहली, ये याद रखिएगा, ठीक है। सबसे तेज़ 22,000 रन किसने बनाया? विराट कोहली ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिरुमाला पहाड़ियों पर बस चलाने की सुविधा किस राज्य ने शुरू की है? Which state has started bus service on Tirumala पहाड़ियों, मतलब माउंटेन्स। तो ये है आंध्र प्रदेश, एक नंबर आंसर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के बारे में मैंने बहुत ही डिटेल में आपको कई बार बताया है, अभी भी मैं मैप दिखा के आपको बताऊंगा। आंध्र प्रदेश में है पापीकोंडा नेशनल पार्क, ठीक है। आंध्र प्रदेश में है राजीव गांधी नेशनल पार्क और श्री वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क, तीन नेशनल पार्क हैं आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश की बाउंड्री लगती है हैदराबाद से, ठीक है, उसके बाद उड़ीसा से, नेक्स्ट है तमिलनाडु से और कर्नाटका से। अभी रिसेंट बिहार एसआई के एग्जाम में पूछा गया था कि भारत के कितने स्टेट तट से लगते हैं, कितने ऐसे स्टेट हैं, तो आप गुजरात से शुरू करो और वेस्ट बंगाल तक जाओ, आप काउंट कर सकते हो कितने स्टेट की बाउंड्री लगती है, क्योंकि आजकल के एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो गुजरात एक, महाराष्ट्र दो, गोवा तीन, कर्नाटका चार, केरला पाँच, तमिलनाडु छः, आंध्र प्रदेश सात, उड़ीसा आठ और वेस्ट बंगाल नौ। नौ स्टेट जो हैं वो तट लगते हैं नौ स्टेट के, ठीक है। ये आपको तटीय स्टेट याद रखना है। ये जो है वेस्टर्न घाट है और ये है ईस्टर्न घाट, ये वेस्टर्न घाट होगा, ये ईस्टर्न घाट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब अगला क्वेश्चन आपको कमेंट करना है, मास्क बैंक स्टार्टेड इन, ये बहुत न्यूज़ में छाया हुआ था। मास्क बैंक की शुरुआत किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश या जगह जो भी ऑप्शन में है वहाँ की गई है मास्क बैंक। तो ज़रूर इसका आंसर गूगल पे सर्च करिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए अगर नहीं पता है तो। Thank you so much for watching, और रेगुलरली अब अपडेट किया जाएगा आपको, फिर से तैयार रहिए।